हेलो बच्चों, नमस्कार, मैं मनु राठी और आप देख रहे हैं Mannu Rathee YouTube channel. IGNOU BEd 2024 exam जैसा आप सभी को पता है कि 7 जनवरी 2024 को होना तय है। अब लास्ट डेट किस चीज़ की बढ़ी है, एलिजिबिलिटी को लेकर आप सभी बच्चों के बहुत सारे डाउट्स हैं तो उनको लेकर भी बात करेंगे, बहुत सारे टीचर्स के भी डाउट्स हैं, ठीक है। और एग्ज़ाम की रणनीति सटीक क्या रहेगी। सबसे पहले तो भाई मैं इग्नू का जो है ऑफिशियल नोटिस ये दिखा सकती हूँ, ठीक है। इसमें क्या लिखा है कि last date online application form PhD का या फिर बीएससी नर्सिंग या बीएड जनवरी 2024, ये हमारे वाला, इसकी भरने की जो कि सात एक 2024 को इनका जो है एग्ज़ाम होना है, तो इन्होंने कहा है कि भाई लास्ट डेट आपकी 3 जनवरी 2024 तक बढ़ा दी गई है, ठीक है, शाम के 5 बजे तक, मगर लेट फीस लगेगी 200, क्योंकि 31 दिसंबर 2023 तक कोई लेट फीस नहीं लग रही थी अगर आप फॉर्म टाइम से भर देते तो। फिर भी लेट हैं, भरना चाहते हैं, एंट्रेंस देना चाहते हैं तो भर दीजिए। पहली बात तो ये हो गई, ठीक। दूसरी बात ये हो गई कि आप में से कई साथियों ने कुछ सवाल मेरे से पूछे, उनको मैं क्लियर करती हूँ। देखिए, इग्नू की जो प्रवेश परीक्षा है उसमें अगर हम एलिजिबिलिटी को लेकर बात करें तो इसकी एलिजिबिलिटी में देखिए ये कह रखा है कि आपने फेस टू फेस मोड से, ठीक, जो फेस टू फेस मोड है उससे आपने कोई टीचर ट्रेनिंग कोर्स कर रखा हो फेस टू फेस मोड से, इसमें आपका डीएलएड हो सकता है, ठीक है, आपका DElEd diploma in elementary education, आपका क्या हो सकता है, आपका जेबीटी हो सकता है, ठीक है, या आपने डिप्लोमा इन स्पेशल एजुकेशन कर रखा हो, वो भी हो सकता है। मगर ये ऐसा फेस टू फेस मोड हो कि आपने रोज़ वहाँ जाकर क्लास अटेंड की हो, ठीक है, साथ के साथ आपकी ग्रेजुएशन हो, ठीक। अब जब फॉर्म फिल करने जा रहे हैं, इस चीज़ को बेटा ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। अगर आपके पास ये दोनों चीज़ें हैं, अब जब आप आवेदन करने जा रहे हैं तो वहाँ पे लिखकर आता है आर you working, ठीक है, क्या आप काम कर रहे हैं। तो अगर आप येस लिखेंगे तो येस में तो देखिए आपको अभी जो जहाँ काम कर रहे हैं तो वहाँ के प्रिंसिपल से लिखवा कर वो डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा। अगर आप नो लिख देते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं, अगर आप काम नहीं कर रहे हैं, मान लीजिए किसी ने जेबीटी करी और साथ में ग्रेजुएशन की और वो काम नहीं कर रहा है तो वो नो भर दे, ठीक है। तो मैडम अब क्या होगा, तो मैं अपनी टीपी कैसे दिखाऊंगा? बात यह है कि जब आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी तो उस टाइम आपको दिखाना पड़ेगा कि आप किस स्कूल में अपनी टीचिंग प्रैक्टिस करेंगे, आपको तब वो वहाँ पर रीजनल सेंटर में मेंशन करना है, तो आप भी आवेदन कर सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं, ठीक है, जिन्होंने मेरे कुछ फ्रेंड्स भी हैं, ठीक है, बहुत दिनों से ये बात आ ही रही थी तो मैंने कहा कि ये क्लियर बताती हूँ कि भाई उन्होंने डीएलएड किया, जेबीटी की, ठीक है, और उसके बाद ग्रेजुएशन की, ठीक। फेस टू फेस मोड से कोई कोर्स करा होना चाहिए। बात यह है कि एनआईओएस वाला कोर्स नहीं चलेगा, ठीक है। साथ में ग्रेजुएशन थी, उसके बाद उस टाइम वो कहीं नौकरी नहीं कर रहे थे, ठीक है। एंट्रेंस दिया, एंट्रेंस देने के बाद जब वहाँ पर गए तो वहाँ पर देखिए उनसे पूछा गया कि आप अपनी टीचिंग प्रैक्टिस कहाँ करेंगे, तो उन्होंने बताया जी मैं यहाँ से करूँगा, ठीक है, और वहाँ से उन्होंने की और उन्होंने बीएड कर ली। कई मेरे साथी हैं जो कि आपके आर्मी में, दिल्ली पुलिस, हरियाणा पुलिस, ऐसे पुलिस वाली नौकरियों में है, ठीक है। अब वो कहते हैं कि मैडम हम जो है ग्रेजुएट हैं और हम चाहते हैं बीएड करना, तो भाई तुम नहीं कर पाओगे, ठीक, क्योंकि सिर्फ ग्रेजुएट के बाद बीएड यहाँ से सीधी नहीं हो पाती, क्योंकि ये एक टीचर ट्रेनिंग कोर्स में डिप्लोमा मांग, फेस टू फेस कोर्स मांगते हैं, ठीक है। अगर आप में से कोई फौजी भाई बहन है मेरी, ठीक है, उसने फेस टू फेस मोड से मान लीजिए जेबीटी वगैरह करी, ठीक है, और ग्रेजुएशन ओपन से कर ली, अब वो चाहता है बीएड करना, वो वाला कर सकता है। वो क्या करेगा, वो लीव विदाउट पे दिखा देगा 21 दिन की, जिस दिन की ट्रेनिंग होती है, ठीक है, उतने दिन की ट्रेनिंग में लीव विदाउट पे दिखा दो और यहाँ पे आप बीएड कर लो, साल में दो साल में आपको ये करना पड़ेगा, इक्कीस इक्कीस दिन की छुट्टी, ठीक है, तो आपका ये कोर्स भी हो जाएगा, आपको रोज़ नहीं जाना, ठीक है। तो ये वाली आपको जो है ये मतलब बारह दिन की वर्कशॉप्स भी लगानी पड़ती हैं, ठीक है, बारह बारह कहेंगे अगर हम, ठीक है, एग्जैक्ट तो बारह है, तो बारह बारह दिन की छुट्टी में आपका काम चल जाएगा और आप कर पाएंगे। मगर सिर्फ ग्रेजुएशन के बेसिस पे कोई फौजी भाई या पुलिस में या कोई आपका सिर्फ ग्रेजुएट है वो नहीं कर पाएगा। बात यह है कि इन्होंने direct face to face mode में मांगा है कोई टीचर ट्रेनिंग कोर्स, ठीक है। बीएलएड थी मेरी सहेली, बीएलएड करने के बाद bachelors in elementary education, Delhi में क्या रहता है कि बीएलएड करने के बाद सिर्फ पहली से पाँचवीं तक के टीचर का उनको कहते हैं कि तुम यही पढ़ा सकते हो, टीजीटी के लिए एलिजिबल नहीं होते। तो वो उस टाइम लगी भी नहीं हुई थी, मगर फेस टू फेस मोड से बीएलएड किया था, तो इग्नू का एंट्रेंस दिया, वहाँ पर जी आ गया नंबर, उसके बाद दिखा दिया जी मैं यहाँ पे इंटर्नशिप करूँगी, ठीक है। बीएड करी, IGNOU B.ED करी थी, उसी दौरान फिर उसका सिलेक्शन भी एमसीडी में हो गया एज अ प्राइमरी टीचर, आराम से उसकी, और वहाँ पर दिखा दिया कि जी मैं ये कर रही हूँ साथ में, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बात समझे ना कि आपका फेस टू फेस मोड से एक teacher training course plus graduation होगा तो भी अगर आप अगर अभी कार्यरत नहीं है, नौकरी अभी किसी प्राइवेट स्कूल में भी नहीं पढ़ा रहे, कहीं नहीं पढ़ा रहे, तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। मगर आपको क्या करना पड़ेगा, जब आप काउंसलिंग में जाएंगे तो दिखाना पड़ेगा मैं यहाँ इंटर्नशिप करूँ, ठीक है। ये बात क्लियर कर लीजिएगा, जो अगर इसके कारण नहीं भर पाया तो वो भर लीजिए, इसलिए ये वीडियो बनाया।
और भाई, और दूसरी बात ये, न्यू ईयर है, नया साल है, सबको हैप्पी न्यू ईयर। और IGNOU B.ED प्रवेश परीक्षा के लिए सेकंड मैराथन, ठीक है, वो आ रही है आपकी तीन जनवरी सुबह दस बजे। टॉप सौ हूबहू मिलने वाले प्रश्न पत्र के सवाल। और एक और मैराथन है, ठीक है, जब न्यू ईयर है तो नया साल है, तो एक छः जनवरी को आपकी परीक्षा से एक दिन पहले एक और सौ क्वेश्चन की मैराथन आएगी, ठीक है। तो ये आप सभी के लिए गिफ्ट है, एक उपहार है और एक शिक्षक जगत के लिए एक मेरा प्रयास है। मैं हमेशा चाहती हूँ कि सभी पढ़ें और इग्नू एक अपॉर्चुनिटी देता है आपको बीएड करने की ओपन से, डिस्टेंस से, ठीक है, तो उसको आप कर सकते हैं। हाँ, एक और बात मैं आपको बताऊंगी, जामिया मिलिया इस्लामिया ये भी आपको ओपन से बीएड करने का एक मौका देता है, जिसका एंट्रेंस होता है, जिसकी जानकारी वो भी मैं आपको ज़रूर समय आने पर दूंगी। तो आज के लिए इतना ही टीचर्स, साथियों, फ्रेंड्स, ठीक है, तो हैप्पी न्यू ईयर और जुड़िए इन क्लासों के साथ। मैराथन एक मैं करा चुकी हूँ, उसको देख लीजिएगा। Thank you, happy new year.